Hello, welcome to my channel. My name is Nisha. आज हम बात करने वाले हैं कि हम मेडिटेशन की, माइंडफुलनेस की प्रैक्टिस कैसे कर सकते हैं। एक्चुअली जो हमारे आसपास की लाइफ है, हमारा खुद का जो लाइफस्टाइल है वो इतना स्ट्रेसफुल और बिजी है। हम उस लाइफस्टाइल को चेंज नहीं कर सकते, हम दूसरों को चेंज नहीं कर सकते कि दूसरे लोग हमें कैसे ट्रीट करें, किस तरह से हमारे साथ बात करें। But one thing we can do is to take care of our self. हम अपना खुद का ध्यान रखना, ख्याल रखना सीख सकते हैं और mindfulness meditation यही एक प्रैक्टिस है जिसके थ्रू हम अपना खुद का ध्यान रखना सीख जाते हैं। तो चलिए बात करते हैं विदाउट वेस्टिंग our time कि हम माइंडफुलनेस की प्रैक्टिस कैसे कर सकते हैं। एंड टू प्रैक्टिस माइंडफुलनेस सबसे पहला स्टेप है टेक सम टाइम आउट। आपको अपने लिए कुछ टाइम निकालना है। कोई भी काम करने के लिए टाइम तो चाहिए ना, बट हाँ, माइंडफुलनेस की प्रैक्टिस करने के लिए, माइंडफुल मेडिटेशन करने के लिए आपको बहुत ज़्यादा टाइम की ज़रूरत नहीं है। आप अगर अपने बिजी शेड्यूल में से फाइव से टेन मिनट्स भी स्पेयर कर पाते हैं तो भी वो आपके लिए बहुत बेनिफिशियल रहेगा। आपको फाइव टू टेन मिनट्स अपने डेली के लिए सेट करनी है। आपको डिसाइड करना है कि दिन के किस समय पे आप पाँच से दस मिनट के लिए अपनी मेडिटेशन की प्रैक्टिस करना स्टार्ट करेंगे। सेकंड स्टेप, जब आपने अपना टाइम सेट कर लिया है then find out a comfortable spot जहां पर आपको माइंडफुलनेस की प्रैक्टिस करनी है। कंफर्टेबल सी पोजीशन में बैठ जाइए। आप बैठ के प्रैक्टिस कर सकते हैं, सोफा पर बैठ सकते हैं, आप चेयर पर बैठ सकते हैं, आप कुशन पर बैठ सकते हैं, या फिर आप अगर बैठने की पोजीशन में नहीं हैं या बहुत थके हुए हैं तो आप लेट कर भी माइंडफुलनेस की प्रैक्टिस कर सकते हैं। बस ध्यान इतना रखना है कि आपको सोना नहीं है। और इसके लिए सबसे अच्छा तरीका है, जैसे गौतम बुद्धा की जो लाइंग पोजीशन है, ऐसे अपने सिर के नीचे हाथ रख के लेट जाते हैं और साइड में लेटना है, आपको सीधे नहीं लेटना, साइड में लेटना है। तो उससे क्या होगा, जैसे ही अगर आपको बाई चांस नींद भी आ जाती है माइंडफुलनेस की प्रैक्टिस करते हुए, तो आपके हाथ से आपका सिर नीचे गिरेगा, आपको झटका लगेगा और आप जाग जाएंगे, तो आप सोएंगे नहीं। तो आप किसी भी कंफर्टेबल पोजीशन में बैठ जाइए और आपको जो अपनी स्पाइन है उसको स्ट्रेट रखना है, बहुत ज़्यादा टेंशन में नहीं रखना है। जैसे कि सपोज कर लीजिए कि कॉइन्स को स्टैक कर देते एक दूसरे के ऊपर, तो अगर वो बिल्कुल एक किसी भी डायरेक्शन में हो जाते हैं तो वो गिरना स्टार्ट कर देते हैं। तो थोड़ा सा अगर इधर उधर बैलेंस होता है तो फिर भी वो कॉइन्स जो है एक दूसरे के ऊपर हम स्टैक कर सकते हैं। तो सेम वे हमारी जो बैकबोन है उसको हमें स्ट्रेट रखना है, बहुत टेंशन नहीं देनी है बैकबोन को, जस्ट स्ट्रेट रखना है, कंफर्टेबल पोजीशन में बैठना है। कहीं भी आपको ऐसा नहीं लगना चाहिए कि कुछ चुभ रहा है, अनकंफर्टेबल आप नहीं होने चाहिए।
Third step is sensory awareness of your body. अब आपने जो भी कंफर्टेबल पोजीशन ली है, चाहे आप चेयर पर बैठे हैं या कुशन पर बैठे हैं या आप लेटी हुई पोजीशन में हैं, आपको अपनी बॉडी के वेट को फील करना है कि मेरी जो बॉडी का वेट है वो ग्राउंड पर आ चुका है और जहां आपके पैर टच हो रहे हैं ग्राउंड से उसको फील करना है, या आपकी एंकल्स टच हो रही हैं, आपकी बॉडी का जो भी हिस्सा ज़मीन से टच हो रहा है उसको फील करने की कोशिश करनी है। Feel yourself as a grounded body on the earth. तो अर्थ के साथ आपका जो कॉन्टैक्ट है उसको महसूस कीजिए अपनी सेंसेस के थ्रू। तो ये जो सेंसरी अवेयरनेस है, इससे आपको आपकी बॉडी और माइंड को एक लाइन में अलाइन करने में हेल्प मिलती है। एक डीप ब्रीथ इन, गहरी सी सांस लीजिए और उसके बाद नोटिस कीजिए अपनी बॉडी को, कैसे सेंसेशंस आपको फील हो रही हैं। Are you comfortable, are you feeling pleasant, are you feeling uncomfortable? Sensations को या फीलिंग्स को चेंज करने की कोशिश नहीं करनी है, सिर्फ अपनी बॉडी के लिए अवेयर होना है। आपको महसूस करना है बॉडी के किसी पार्ट में टेंशन है या बॉडी के किसी पार्ट में कहीं पेन हो रहा है, जो भी सेंसेशंस है उनको सिर्फ महसूस कीजिए, उनको चेंज करने की कोशिश मत कीजिए। Main part of mindfulness session is to focus on your breath. अपनी सांस पर फोकस करना है आपको। जब आप सांस ले रहे हैं, आपके नोस्ट्रल से अंदर, आपके विंड पाइप से अंदर जा रही है, आपके चेस्ट में जा रही है, तो उसको महसूस करने की कोशिश करनी है। उसके बाद जब आप सांस को छोड़ते हैं तो भी आपका माइंड जो है आपकी सांस को फॉलो करेगा। तो आपको फोकस करना है अपनी breathing in and breathing out पर। तो ब्रीद पर फोकस करके रखना है। अब ब्रीद पर फोकस अगर आप जनरली नहीं कर पा रहे हैं तो इनिशियली आप कहाँ से स्टार्ट कर सकते हैं, आप अपनी ब्रीदिंग को काउंट करना स्टार्ट कीजिए, उससे आपके माइंड को फोकस करने में थोड़ा सा ईजी रहेगा। तो जैसे आप ब्रीद इन करते हैं तो काउंट कीजिए one, when you breathe out then count two, again breathe in count three. इस तरह से आप काउंट करते रहिए टेन तक। फिर जब टेन तक कंप्लीट कर लेते हैं दोबारा से आप वन से स्टार्ट कर लीजिए। तो इस तरह से आप काउंटिंग करते रहेंगे तो उससे आपको जो है ब्रीदिंग पर फोकस करना इजी हो जाता है। Very important to keep in mind, don't worry, क्योंकि जब आप अपनी ब्रीथ पर फोकस करना स्टार्ट करते हैं तो आपका माइंड जो है वो इधर उधर भटकने लगता है। आपके माइंड में बहुत सारे अलग अलग तरह के विचार आते हैं, आपको बहुत सारे काम भी याद आने लगते हैं। इट्स नेचुरल एंड नॉर्मल, सबके साथ ऐसा होता है और बिगनिंग में तो बहुत ज़्यादा ऐसा होता है। तो आपको टेंशन नहीं लेनी है, आपको सोचना नहीं है मेरे थॉट्स अच्छे हैं या बुरे हैं या मुझे ये थॉट्स क्यों आ रहे हैं। खुद के लिए गिल्टी फील नहीं करना है कि I am not able to focus on my thoughts. आपको सिर्फ क्या करना है, उन थॉट्स को लेबल कर लेना है। It's nothing but my thinking, they are nothing good और bad, they are just my thoughts. और थॉट्स कह के उनको लेबल करके साइड में कर दीजिए और उसके बाद दोबारा से अपनी ब्रीथ पर फोकस कर लीजिए, दोबारा से अपनी ब्रीथ को काउंट करना स्टार्ट कर लीजिए वन से। तो जितनी बार भी आपके साथ ऐसा हो कि आपके थॉट्स जो हैं आपको डिस्टर्ब करना स्टार्ट करें, उतनी बार आपको फोकस करना है दोबारा से अपनी ब्रीथ पर। तो आपको उसके गिल्ट के साथ या ये नहीं सोचना है कि मैं फोकस नहीं कर पा रहा हूँ। कितनी बार भी आपके माइंड में थॉट्स आए, हर बार आपको वापस से फोकस अपना अपनी ब्रीथ पर लेकर आना है। It's that simple. अब जब आप मैच्योर होते चले जाएंगे अपनी mindful meditation की प्रैक्टिस में, तो क्या होगा कि धीरे-धीरे आपको ये काउंटिंग जो है अननेसेसरी लगने लगेगी, क्योंकि अब आप फोकस कर पा रहे हैं अपने ब्रीथ पर। अब आपको एक ज़्यादा सटल तरीका चाहिए जिससे कि आप माइंडफुलनेस की प्रैक्टिस कर पाएँ। तो यहाँ पर काउंटिंग को आप छोड़ दीजिए और उसके बाद सिर्फ अपनी ब्रीदिंग पर फोकस कीजिए। Breathe in and breathe out. आपकी चेस्ट एक्सपेंड हो रही है, आपकी बॉडी में एयर जा रही है and it is coming out. तो सिर्फ इस पर ही आपको फोकस करना है। जैसे जैसे प्रैक्टिस बढ़ती जाएगी तो आपके लिए ईजी होता चला जाएगा। यहाँ पर आपको अपनी ब्रीदिंग पर फोकस तो करना है, बट उसे चेंज करने की कोशिश नहीं करनी है। It could be slow, it could be fast, जैसे भी आ रही है बस आप उसको ऑब्जर्व करते रहिए। यहाँ पर आपका मोटो अपनी ब्रीदिंग को चेंज करना नहीं बल्कि उसके साथ बने रहना है। तो आप अपनी सांसों के साथ बने रहिए, उस पर फोकस रखिए, जस्ट कि ये नहीं देखना है कि वो स्लो है या फास्ट है। अब आप अपनी ब्रीदिंग पर विदाउट काउंटिंग फोकस करने लगे हैं, तो इससे नेक्स्ट एडवांस लेवल पर क्या होगा कि आपको ब्रीदिंग पर फोकस करना भी इन आउट पर ज़्यादा ओवर बर्डनाइज लगने लगेगा। अब आपका माइंड इजीली फोकस हो जाता है ब्रीदिंग इन एंड आउट पर। तो अब आपको क्या करना है, when you breathe in just focus your mind and when you breathe out relax your mind. जैसे ही आपकी सांस बाहर आ रही है वो स्पेस में डिसॉल्व हो जाती है, वैसे ही आपकी जो अवेयरनेस है वो भी एक हो जाती है आपके एनवायरनमेंट के साथ। When you breathe in focus on your breathe, and when you breathe out just dissolve yourself with that air which is coming out. Then this process will become very easy and comfortable for you as you keep on practicing it. This stage is the transition from the uh, mindfulness meditation by focusing on breathe to objectless meditation. तो यहाँ पर आप ऑब्जेक्ट से परे होते चले जाते हैं और आप धीरे-धीरे प्रैक्टिस करते करते उस स्टेज पर पहुंच जाते हैं जहां आपको किसी चीज पर फोकस करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, अपनी ब्रीथ पर भी फोकस नहीं करना पड़ेगा। फिर आपको सिर्फ बैठना है, आप अपनी पोजीशन लेकर बैठ जाएंगे and then you will start feeling calm. आप उस प्रेजेंट मोमेंट पर अवेयर रह पाएंगे, आपका जो माइंड है वो इधर उधर भटकेगा नहीं। अब ये जो ऑब्जेक्ट लेस मेडिटेशन की स्टेट में आप पहुंच जाते हैं, यहाँ पर आपको किसी पर्टिकुलर चीज पर फोकस नहीं करना पड़ता है, लेकिन आप किसी चीज से डिस्ट्रैक्ट भी नहीं होते हैं। यहाँ पर ना तो आप फोकस की स्टेट में हैं, ना ही डिस्ट्रैक्शन की फेस में हैं, आप सिर्फ अवेयर हैं एंड आप अपने प्रेजेंट मोमेंट पर रहे हैं।
फाइनली अभी आप मेडिटेशन करना सीख चुके हैं या आप सीखना चाहते हैं तो इसके लिए सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ जो मैं आपको बताना चाहती हूँ वो है कि आपको कंसिस्टेंट रहना है, आपको अपनी प्रैक्टिस को कंटिन्यूअस रखना है। अगर आप एक दिन मिस कर देते हैं तो आपके लिए दूसरा दिन मिस करना बहुत ईजी हो जाता है और जब आप दो दिन मिस कर देते हैं then it keeps on going आपको लगता है कि इट्स ओके बट आपकी जो प्रैक्टिस है दोबारा से रिज्यूम नहीं हो पाती है। तो आपको सिर्फ़ कंसिस्टेंसी बना के रखनी है। अगर आपको अपने माइंड को समझना है, अपने माइंड की प्रोसेसिंग को समझना है, आपको बिज़ी रहते हुए भी शांत और काम रहना है, अपने कंसंट्रेशन, फोकस, मेमोरी को बढ़ाना है तो consistency is the key. Consistent रहिए, माइंडफुलनेस की प्रैक्टिस करिए। तरीके और भी हो सकते हैं, I am not saying this is the only way, but हाँ, कंसिस्टेंसी बहुत जरूरी है। जैसे किसी भी हैबिट को मेंटेन करने के लिए या किसी भी हैबिट को बनाने के लिए कंसिस्टेंसी चाहिए, वैसे ही मेडिटेशन की, माइंडफुलनेस की प्रैक्टिस के लिए भी कंसिस्टेंसी बहुत इंपॉर्टेंट है। और ये सब चीज़ें जो मैंने आपके साथ शेयर की हैं कि माइंडफुलनेस की प्रैक्टिस हमें कैसे करनी चाहिए, ये हैं इस बुक से, माइंडफुलनेस। इस बुक के ऑथर हैं इवान त्वर्स्की। इनकी बुक से मैंने पहले भी एक वीडियो बनाई है जिसमें बेबी स्टेप्स अबाउट मेडिटेशन मैंने आपके साथ डिस्कस किए थे, उसी बुक से ये सारी चीजें हैं। So if you want to dive deeper into this subject then you must read this book mindfulness. And आज के लिए इतना ही। We will meet next Sunday. Till then keep reading, keep learning, take care, bye bye.